देख रहे हो ना मंगरू, गरीबों के लिए अबुआ आवास और झारखंड के मंत्रियों के लिए तीन तीन करोड़ का आवास। ये इसी को कहते हैं विकास। कैसे घुमा घुमा के विकास किया जाता है और विकास बताया जाता है। बस ये बारह को बंगला देख लीजिए, आपको विकास समझ में आ जाएगा। सबसे बड़ा सवाल यह है कि यहाँ के आदिवासी, मूलवासी, बेरोजगार युवा, छात्र, अभ्यर्थी पिछले पांच वर्षों से लगातार परेशान है। झारखंड चौबीस वर्ष का हो गया, अभी तक नियोजन नीति नहीं बन पाया, लेकिन यहाँ के मंत्रियों के लिए Hemant Soren ने बारह बंगला बनवाया। आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि बंगला जरूरी था कि नियोजन नीति जरूरी था? बंगला जरूरी था कि यहाँ के लोगों के लिए रोजगार जरूरी था? बंगला जरूरी था कि यहाँ के लोगों के लिए विकास जरूरी था? आप कमेंट करके बताइए हमें। अभी मैं अमेरिका के व्हाइट हाउस के बाहर खड़ा हूं और मेरे पीछे देख सकते हैं बारह बारह व्हाइट हाउस दिख रहा होगा आपको तस्वीरों के माध्यम से। आपको लग रहा होगा कि ये Bhaukaal TV वाला अमेरिका कैसे पहुंच गया। भाई सब्र कीजिए, मैं बताता हूं कि कौन से अमेरिका का व्हाइट हाउस आपको मैं दिखा रहा हूं कि ये जो बारह चमचमाती हुई झकझकाती हुई खूबसूरत व्हाइट हाउस आपको दिख रहा होगा, ये किसका है, किसके लिए बना है? तो आपको बता दें कि Hemant Soren ने अपने ग्यारह मंत्रियों के लिए रांची के स्मार्ट सिटी में लगभग तीन तीन करोड़ के लागत से एक एक बंगला बनवाया है। आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत बंगला बनवाया गया है। और ये बंगला बना है, इस बंगला को जो है वास्तु के हिसाब से बनवाया गया है। बारह बंगला बना है, सभी का जो द्वार है पूरब दिशा की ओर द्वार है। पर्यावरण के हिसाब से, वास्तु के हिसाब से तमाम जो है जो सुविधाओं से लैस है ये बंगला। आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत बंगला है। और एक एक बंगला को बनाने में तीन तीन करोड़ लगा है। आपको बता दें कि इस प्रोजेक्ट में लगभग सत्तर करोड़ रुपए का लागत आया है और नौ हजार वर्ग फीट में जो है ये पूरा क्षेत्र फैला हुआ है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि आज झारखंड के युवा, बेरोजगार, छात्र, अभ्यर्थी परेशान हैं, लेकिन हेमंत सरकार अपने मंत्रियों को बंगला बनवा के दे रही है, अपने मंत्रियों को फॉर्चूनर खरीद के दे रही है। ये अच्छी बात है कि आ, आ, मंत्रियों को सारी सुविधाएं मिलनी चाहिए, लेकिन जब उनके पास ऑलरेडी बंगला है, उस बंगला में लोग रह रहे हैं, ऑलरेडी गाड़ी है, उस गाड़ी में चल रहे हैं, तो फिर आखिर तीन तीन करोड़ की लागत से बंगला बनवाने की ज़रूरत क्या पड़ गई? आप तमाम दर्शकों से मैं पूछना चाहता हूं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये एक एक बंगला में जो है लगभग पाँच पाँच बेडरूम है, हॉल है, प्रतीक्षालय है, किचन है, तमाम जो सुविधाएं होती है जो बड़े बड़े बिजनेसमैन का बंगला घर होता है उसी प्रकार का बंगला है। जो बारह बंगला बना हुआ है सभी एक ही प्रकार का है, मतलब एक बंगला में जो सुविधाएं होंगी सभी बंगला में सेम सुविधाएं होंगी। आप देख सकते हैं कि एक सामने बंगला दिख रहा है और ये डबल स्टोरी वाली बिल्डिंग है, मतलब डबल स्टोरी वाला बंगला है। और आपको बता दें कि ग्राउंड फ्लोर पर दो बेडरूम, प्रतीक्षालय, मंत्री का बैठक कक्ष, दो शौचालय, एक छोटा पेंट्री रूम, गार्ड रूम, एक डाइनिंग कम कॉन्फ्रेंस हॉल की व्यवस्था बनाई गई है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारे मंत्रियों के लिए किस प्रकार से Hemant Soren ने सुविधा दिया हुआ है। काश हमारे झारखंड के युवा बेरोजगार छात्र अभ्यर्थियों के लिए इस प्रकार से सुविधाएं दी जाती, उनको समय पे नौकरी दिया जाता। यहाँ के गरीबों के लिए, मजलूमों के लिए, बेबसों के लिए, लाचारों के लिए, आदिवासियों के लिए, मूलवासियों के लिए नीति नियमावली बनता, नियोजन नीति बनता, 1932 का खतियान लागू होता तो कितना अच्छा होता। लेकिन ये सब कुछ नहीं हुआ। हुआ क्या? विकास के नाम पर मंत्रियों के लिए बढ़िया तीन तीन करोड़ के लागत से बारह गो बंगला बनवाया गया है। आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि इस प्रकार का बंगला हमको नहीं लगता है कि झारखंड में किसी भी व्यक्ति के पास होगा। हाँ, कोई बिजनेसमैन होंगे, कोई ठेकेदार होंगे, उनका बंगला हो सकता है, लेकिन फिर भी जिसमें जितना इसमें सुविधाएं दी गई है, पर्यावरण का ख्याल रखा गया है, वास्तु का ख्याल रखा गया है, तमाम सुविधाओं से लैस है ये बंगला, क्योंकि इसमें मंत्री जी को रहना है।